Good afternoon everyone, welcome back to my channel. तो अभी मैं आ गई हूँ मेरी टूर की और एक पार्ट लेकर।
तो अभी हमारा लंच कंप्लीट हो चुका है, तो अब फिर से हम आ गए हैं समंदर के किनारे। और इधर देखिए कितना आवाज़ है, गर्जन, समंदर की गर्जन। और बहुत दूर आप शायद देख सकते हैं तो फिशरमैन के बोट है।
तो फ्रेंड्स, आज ब्रेकफास्ट की तरह लंच भी हमारा देर से हुआ है, तो हमने सोचा, और लंच होते होते 3:20 हो गए थे, तो हमने सोचा अभी होटल रूम में नहीं जाएंगे, तो हमने जो रेस्टोरेंट में खाए थे उधर से सीधे सोच लिया था अभी हम पैदल वॉक करेंगे, तो इसलिए हमने निकले हैं। और लंच के बाद पैदल चलने की और एक कारण है कि खाना थोड़ा सा हजम हो जाएगा। तो चलते चलते हमने देख रहे हैं कि जस्ट क्या हाल किया है यहाँ का। और देखिए कुछ लोग समुंदर के किनारे बैठकर एंजॉय कर रहे हैं। और ये ब्लू कलर का जो होटल है उसका नाम है सोइकत आवास, हमारे होटल के बिल्कुल पास ही है।
और इधर आकर लोगों ने कोई भी टाइम बर्बाद नहीं करना चाहते हैं, पूरे वक्त एंजॉय ही करना चाहते हैं। और इधर एक पार्क थे बिल्कुल हमारे राइट साइड में, तो देखिए हालत क्या है, पार्क का कोई नाम और निशान नहीं है। और रास्ते की भी हालत देखिए। और इधर सर ये ऊंचे जो जगह आप देख रहे हैं, इधर सारे चेयर्स है लोहे का, वो भी नहीं है। और रास्ते की हालत देखिए। और इधर देखिए इलेक्ट्रिक का पोल उखड़ गए हैं। तो हम जितना आगे जा रहे हैं उतना ही हमारे नज़र में आ रहा है यश की जो तांडव, वो सारे निशाने छोड़ गए हैं। और देखिए अब समुंदर कितना शांत है। उधर दूर तक आप देख पा रहे हैं बाउंड्री वॉल है, उधर तक पानी चले गए थे। और अब इधर दिन में दुकान नहीं खुलती है। और अभी 4 साढ़े 4 बज रहे हैं, तो छोटे छोटे जो हॉकर्स है वो निकले हैं। और इन लोगों को कहना है कि दिन में अब हम दुकान नहीं खोलते हैं, कोई भी दुकान भी नहीं खोलते हैं, जो खुलते हैं शाम को। और जो रेस्टोरेंट पे हमने लंच किया था उसका मालिक का कहना था इधर अभी 9 बजे तक ही खुला रहता है रात, और रोड्स पे लाइट्स भी नहीं है, अभी तक बिजली ठीक से नहीं आ चुके, तो प्रॉब्लम होता है, इसलिए जल्दी जल्दी बंद भी हो जाता है। लेकिन इलेक्ट्रिक के काम अभी बहुत जल्दी जल्दी ये लोग कंप्लीट कर रहे हैं, गवर्नमेंट के जो लोग हैं। ये देखिए हालत, यह है विश्व बांग्ला गेट और इसके पास के जो रास्ते हैं उसका हालत देखिए आप। बहुत ही खूबसूरत था, लेकिन अब हालत बिगड़ गए हैं।
और ये सारे चीज़ को देखकर आपने समझ ही पाया कि यश ने कैसा तांडव मचाया इधर। तो अभी छोटे छोटे जो हॉकर्स के स्टॉल है वो खुल गया है और अभी से ही लोगों का निकलना शुरू हो गया है, क्योंकि जल्दी से इधर का लाइट सब चला जाता है। और इधर लेफ्ट साइड में देखिए, ये बैठने का जगह है समंदर के तीर में। सारे जो पत्थर है उसका टाइल्स सब उखड़ लिया है, आप देख ही पा रहे हैं। और इधर से एक टॉयलेट, उसका हालत भी ऐसा है। ये देखिए सारे बड़े बड़े जो दुकान है सब बंद है। सारे दुकान के जो शटर है सब तोड़ मार के रख दिया था और फिर से ये लोग नए से इसको बना रहे हैं। ये देखिए सारे दुकान अब बंद है, लेकिन इस यश के पहले ये सारे दुकान खुला रहते थे सुबह से रात तक। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर अब लोगों की आना जाना शुरू हो चुका है, थोड़ा थोड़ा करके लोग आ रहे हैं और बहुत ही स्ट्रिक्टली इधर corona के लिए चेकअप हो रहे हैं। और हर होटल में पुलिस जाके हम जो होटल का जो टूरिस्ट है उन लोगों का कोविड टेस्ट की रिपोर्ट चेक कर रहा है। वो तो विदाउट रिपोर्ट आप इधर आ नहीं सकते। तो अभी थोड़ा थोड़ा करके आना भी चाहिए लोगों का इधर, नहीं तो इधर का जो लोग है ना, उसका लाइफ, उसका जो काम काज सब बंद हो चुका है। तो उसका घर बार चलाना बहुत ही प्रॉब्लम में है। तो इसलिए हमें थोड़े थोड़े करके कोविड का जो नियम है वो मान के इधर आना चाहिए।
तो हम आएंगे तो इसका लाइफ अच्छा हो जाएगा। आप समझ ही सकते हैं मैं क्या बोल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, vlog अगर अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत भूलना।
इधर देखिए सारे ट्रीज थे, झावन बोलते हैं, क्या हाल हुआ है यश के समय, बंजरा बन गया है। और इधर है ठेला, ये गवर्नमेंट के तरफ से दिए हुए सारे जो दुकानदार को नुकसान हुआ है, बीच के आसपास जो बैठते हैं ये है उसके लिए अभी तक ये चालू नहीं हुआ। कितना बुरा लगता है ना, कितना अच्छी जगह क्या हाल हो गया।